बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आप लोग से शेयर करेंगे dahi ke mirchiyan banane ki recipe। Dahi ke mirchiyan बनाने के लिए यहाँ पर हम दो किलो हरी मिर्ची ले लेंगे। ये बारीक मिर्ची है, आप चाहे तो मोटी मिर्ची से भी बना सकते हैं। मिर्चियों को अच्छे से धोकर इसके ऊपर इस तरह से कट कर देंगे। और ये मिर्ची ज़्यादा तेज़ नहीं है। अगर आपकी मिर्ची ज़्यादा तेज़ है तो इसके अंदर की ये सीड्स निकाल दीजिए, ये बीज। और अब इसी तरह से सारी मिर्चियों पर कट लगा लेंगे। तो अब देखिए हम सारी मिर्चियों पर कट लगा दिए हैं। अब हम यहाँ दही ले लेंगे। ये 500 ग्राम दही है। इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून भुना हुआ धनिया पाउडर और वन टेबल स्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और टू टेबल स्पून नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। और वन टीस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे और अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। और किसी प्लेट या खुले बर्तन में थोड़ा सा दही ले लेंगे और इसमें थोड़ी सी मिर्चियाँ डालकर अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो डायरेक्ट मिर्ची में भी डाल सकते हैं दही, लेकिन वैसा करने से मिर्चियों पर दही ठीक से लगेगा नहीं, इसलिए ऐसा करने से दही मिर्चियों पर अच्छे से लगेगा। तो अब देखिए इसी तरह से हम सारी मिर्चियों में दही लगा देंगे। तो अब देखिए सारी मिर्चियों पर दही अच्छे से लग गया है। अब हम एक बॉक्स ले लेंगे और इसके अंदर ये सारे dahi ke mirchiyan डाल देंगे और इसके बाद जो दही बचा हुआ है उसे भी ऊपर से डाल देंगे। आप चाहे तो किसी बर्तन में भी रखकर इसे कवर कर सकते हैं, लेकिन हम ये बॉक्स इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हम इसे इसी में स्टोर कर कर रखने वाले हैं। हम इसे कवर कर देंगे। अब हम इसे दो दिन तक इसी तरह से कवर कर कर रख देंगे ताकि दही मिर्चियों के अंदर भी अच्छे से आ जाए। तो अब देखिए दो दिन हो गए हैं। अब हम इसे किसी खुले बर्तन में डाल देंगे और इसे सुखाने के लिए रख देंगे। तो देखिए इसका कलर भी लाइट चेंज हो गया है। अब हम इसे फ़ैन के नीचे रख देंगे चार से पाँच दिन के लिए सूखने के लिए। अगर आप इसे धूप में सुखा रहे हैं तो दो से तीन दिन लगेंगे इसे सूखने के लिए। तो अब हम इसे सूखने के बाद बताएंगे। तो अब देखिए चार से पाँच दिन हो गए हैं, ये अच्छे से सूख गए हैं। आप इसकी आवाज़ भी सुन सकते हैं, ये कितने अच्छे से सूखे हैं। अब हम इसे आपको फ्राई कर कर भी बताएंगे। तो किसी कढ़ाई या पैन में थोड़ा सा तेल ले लेंगे। तेल को मीडियम सा गर्म करना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना है, वरना तेल में मिर्ची डालते ही मिर्ची जल जाएगी। तेल मीडियम सा गर्म होने के बाद हम फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर देंगे और इसके अंदर ये मिर्चियाँ डाल देंगे और इस तरह से फ्राई कर लेंगे।
तो अब देखिए मिर्चियाँ फ्राई हो चुके हैं, अब हम इसे निकाल लेंगे। दाल चावल के साथ इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा होता है। हर सालन के साथ इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। तो इस रेसिपी को आप लोग ट्राई ज़रूर करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट करिए और शेयर करिए। Thanks for watching.